तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bhimayana एक्सपीरियंसेस ऑफ untouchability. तो ये एक ऑटोबायोग्राफी है हमारे भीमराव अंबेडकर की और इसमें हम उनके एक्सपीरियंसेस के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि सब रिलेटेड हैं किससे, untouchability से, यानी अछूत से। अछूत से मतलब कोई भी कोई चीज़ को छुए तो वो चीज़ पॉल्यूट हो जाएगी, गंदी हो जाएगी। तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो भी एक्सपीरियंसेस किए हैं वो सब इस ऑटोबायोग्राफी में डिस्क्राइब्ड किए गए हैं, तो हम उनको ही डिस्कस करेंगे। तो उन्होंने अपनी इस ऑटोबायोग्राफी में बहुत सारी चीज़ें तो नहीं लिखी हैं, लेकिन उनको ज़रूर मेंशन किया है जो उनकी ज़िंदगी में एक छाप छोड़ गए, यानी उनके दिल को बहुत दुख पहुंचा, बहुत ठोस पहुंची जब जब उनके साथ untouchability, जब जब उनको याद दिलाया गया कि वो अछूत हैं और वो सारे अधिकार नहीं प्राप्त कर सकते हैं जो बाकी लोग दूसरे करते हैं जो भी ऊंची जाति के हैं। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ नीची जाति से बिलोंग करते थे, इसलिए ये वंचित थे उन सारे अधिकारों से। तो इन्होंने मेन जो उनके दिल को ठोस पहुंची है जिन घटनाओं से उनको मेंशन ज़रूर किया है। तो जैसे हम देखेंगे कि पार्ट वन है वाटर, ठीक है, यानी जहाँ पे इनको पानी नहीं दिया जा रहा था जब ये स्कूल में पढ़ते थे तब। और उसके बाद हम पढ़ेंगे ट्रैवल, जब वो बाहर गए ट्रैवलिंग के लिए तब उनको कितनी दिक्कत हुई, उनको अकोमोडेशन नहीं मिल रहा था, लॉजिंग नहीं मिल रही थी। और उसके अलावा भी कुछ घटनाएं हैं जो कि हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ये बात जाननी है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कौन थे। तो वो एक समाज सुधारक थे, यानी समाज में जितने भी ईविल्स प्रेजेंट थे उन सबको उन्होंने पूरी कोशिश की कि वो हटा सके, उन्होंने पूरी कोशिश करी। और ये एक पॉलिटिशियन भी हैं, यानी पॉलिटिकल लीडर भी थे, तो उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से काम किया जब तक उन्होंने किया, ठीक है। तो इन्होंने untouchability को हटाने की बहुत ज़्यादा कोशिश की और ये एक नीची जाति से बिलोंग करते थे, यानी ये खुद एक नीच जाति से बिलोंग करते थे और इन्होंने बहुत स्ट्रगल किया कि वो इन सारी चीज़ों को हटा सके, अपने सोसाइटी से इन सारी चीज़ों को हटा सके। अब क्योंकि वो खुद भी एक नीची जाति से बिलोंग करते थे, वो दलित थे, यानी वो महार कम्युनिटी से बिलोंग करते थे जो कि दलित में गिने जाते थे, यानी जो भी लोग महार से हैं, महार कास्ट से हैं, वो भी दलित ही गिने जाते थे। तो एज अ दलित, क्योंकि वो खुद भी दलित थे, तो उन्होंने ये सारे दुखों को झेला है, जो भी उनके साथ अन्याय हुआ, जो भी उनके साथ भेदभाव हुए कि नीची जाति के हैं वो और उनके साथ जो ऊंची जाति के लोग थे उन्होंने कितना बुरा व्यवहार किया। तो उन्होंने इन सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस किया और उसके बाद इन सारी चीज़ों के लिए उन्होंने स्ट्रगल भी किया, लड़ाई भी करी खुद के लिए भी और बाकी जो लोग थे, जो दलित थे, जो महार कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, जो अनटचेबल्स थे, उन सब के लिए। तो हम इसको शुरू करें उससे पहले एक चीज़ समझ लीजिए कि ये जो बुक है Bhimayana, ये एक बुक का नाम है, ठीक है। और इसके अंदर इनके एक्सपीरियंस हैं, जो भी इन्होंने एक्सपीरियंस किए हैं untouchability से रिलेटेड, उन सारी घटनाओं को मेंशन किया गया। और उसके अलावा जो दो नाम हम देख रहे हैं, सुभाष व्याम और दुर्गाबाई व्याम, इन दोनों के नाम इसलिए हैं क्योंकि इन दोनों ने हमारे इस ऑटोबायोग्राफी में जो प्रधान गोंड आर्ट है उसके थ्रू सारी चीज़ों को ईजी कर दिया है ताकि जो भी पढ़ रहे हैं इस बुक को वो अच्छी तरीके से समझ सकें, ठीक है। तो उन दोनों के थ्रू हम इसमें आर्ट को भी देख सकते हैं इस बुक में। और इसके अलावा जो दूसरा पार्ट है हमारा वो है वेटिंग फॉर अ वीज़ा। इसमें भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में ही है। अब इन दोनों में डिफरेंसेस क्या है, तो जो पहली बुक है Bhimayana, इसके अंदर इनके खुद के लाइफ के एक्सपीरियंस है, यानी जो भी घटनाएँ उनके साथ हुई, जो भी अत्याचार उनके साथ हुए, वो सारे मेंशन किए गए हैं एक्सपीरियंस ऑफ untouchability में, ठीक है, यानी Bhimayana जो बुक है उसमें। और उसके अलावा ये जो बुक है वेटिंग फॉर अ वीज़ा, इसके अंदर भी untouchability वाले ही सब कहानियाँ हैं, लेकिन वो उनकी नहीं है बल्कि किसी और की है जो उन्होंने दूसरों को सहते हुए देखा है, ठीक है। तो ये जो है Bhimayana, ये तो इनकी ऑटोबायोग्राफी है, यानी इनकी खुद की कहानी पे और इन्होंने खुद ही लिखी है, ठीक है। और जो दूसरा है वेटिंग फॉर अ वीज़ा, ये इनकी खुद की नहीं है, किसी और की है, लेकिन टॉपिक वही है, untouchability का ही है और दलित से रिलेटेड ही है। तो इस वीडियो में हम यही पढ़ने वाले हैं Bhimayana एक्सपीरियंसेस ऑफ untouchability, ठीक है। तो इसमें हम इनके ही एक्सपीरियंस पढ़ेंगे और जो दूसरी वीडियो मैं डालूंगी उसमें हम करेंगे वेटिंग फॉर अ वीज़ा, जो कि भीमराव अंबेडकर ने लिखी है, लेकिन उनकी खुद की एक्सपीरियंस नहीं है, किसी और के हैं, ठीक है। तो चलिए अब फाइनली हम स्टार्ट करते हैं हमारा पार्ट वन, जिसका नाम है वाटर, ठीक है। तो ये 1901 की बात है जब अंबेडकर सिर्फ 10 साल के एक बच्चे थे। The first story about Ambedkar that the narrator tells in the book relates to water. It begins with a small 10-year-old Ambedkar in a corner of the village school. तो ये कहानी एक विलेज के स्कूल से शुरू होती है जहाँ पे अंबेडकर सिर्फ एक 10 साल के बच्चे थे। He is not allowed to play with other children because he is an untouchable, so he is shown in the picture in a corner by himself. अब देखो, क्योंकि ये नीची जाति से, लोअर कास्ट से बिलोंग करते थे, इसलिए इनको अलाउ नहीं था कि ये बाकी बच्चों के साथ खेले, क्योंकि ये अनटचेबल थे। अगर ये खेलते उन लोगों के साथ, दूसरे बच्चों के साथ, तो फिर बाकी बच्चे भी अछूत हो जाते, पॉल्यूट हो जाते, गंदे हो जाते, इसलिए इनको दूर ही रखा करते थे। जब हम बुक में इस घटना से रिलेटेड आर्ट देखेंगे, प्रधान गौंड आर्ट, तो उसमें भी हम देख सकते हैं कि ये खुद अपनी मर्ज़ी से अकेले खड़े हैं, क्योंकि सब इनको धक्का मार के साइड करते हैं, बोलते हैं कि दूर रहो, तो इसलिए ये खुद से ही कॉर्नर में खड़े हैं। He can not even drink water from the water pump by himself because his touch would pollute the water. अब ये पानी जब इनको प्यास लगती थी तो ये खुद जाके पानी भी नहीं पी सकते थे वाटर पंप से। क्यों? क्योंकि ये अनटचेबल थे। अगर ये पानी को छूते, वाटर पंप को छूते, तो पूरा जो पानी है वो पॉल्यूट हो जाता। So he needs the peon to give him water and the peon leaves after the bell rings. So Ambedkar asks the teacher if he can drink water and gets scolded by the teacher. अब देखो, जब भी इनको प्यास लगती थी तो ये अपनी तरफ से जा नहीं सकते थे, वहाँ पे इनको अलाउ नहीं था कि ये जाके खुद से नलका खोल के पानी पिए, ठीक है।
तो इसलिए जब भी इनको प्यास लगती थी तो टीचर से पूछने के बाद इनके साथ स्कूल के चपरासी का होना बहुत ज़रूरी था ताकि वो जाए और वो इनको पानी दे। लेकिन जो स्कूल का चपरासी था, पियन था, वो क्या करता था, जैसे घंटी बजती थी वैसे ही गायब हो जाता था और ये प्यासे के प्यासे ही रह जाते थे। फिर अगर वो अपने टीचर से पानी के लिए पूछते थे तो उसके जो टीचर हैं वो उनको डांट देते थे। Ambedkar explains his predicament to the teacher after the bell rings. The other children drink water and the peon leaves. The peon does not wait to give water to Ambedkar. तो फिर जो अंबेडकर हैं वो शिकायत लेके जाते हैं अपने टीचर के पास कि जो उनके स्कूल का पियन है, जो उनको पानी देने के लिए रखा गया है, वो क्या करता है, बेल बजते के साथ ही चला जाता है, उसके लिए नहीं रुकता है। ये सारी स्थिति उसने अपने टीचर को बताई। अब यहाँ पे हम खुद भी सोच सकते हैं कि अगर हम प्यासे हों, हमें पानी पीना हो और हमें सिर्फ ये बोल दिया जाए कि तुम अछूत हो और तुम जाके पानी नहीं पी सकते, तो उस वक्त कितना बुरा लगता है। तो ऐसा ही अंबेडकर के साथ भी हुआ और जबकि वो तब सिर्फ दस साल के एक छोटे से बच्चे थे, तो उनके साथ ये सारी चीज़ें हुई, ठीक है। और मतलब बर्दाश्त नहीं की जा सकती हैं ऐसी चीज़ें, क्योंकि वो बच्चे थे, वो सह गए, वो डांट खा के रह जाते थे और जो पियन था वो भी चला जाता था, तो इनको प्यासे ही रह जाना पड़ता था। अब सोचो कोई छोटा बच्चा और उसको प्यासे ही रहना पड़े, क्योंकि बड़े लोग तो समझ जाते हैं कि चलो पानी नहीं है, प्यास प्यासे ही रह लेते हैं, लेकिन छोटे बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होता है। पर उन्होंने तब भी कितना स्ट्रगल किया उस एज में। The thirsty Ambedkar is portrayed as if there is a fish within him. He is a fish out of water. The symbol of fish is continuously used throughout the text for showing thirst, water and peace. अब यहाँ पे थर्स्टी अंबेडकर जो है, प्यासे अंबेडकर हैं, उनको किस तरीके से दिखाया गया है, एक मछली के रूप में दिखाया गया है कि जैसे कि मानो कि उनके अंदर कोई मछली हो और वो पानी के लिए तड़प रही हो। जैसे कोई मछली है उसके लिए कितना ज़रूरी होता है पानी ज़िंदा रहने के लिए, तो उसी तरीके से जो अंबेडकर हैं वो प्यासे थे और उनको पानी की सख्त ज़रूरत थी और वो मानो तड़प रहे थे पानी पीने के लिए प्यास से। तो इसलिए यहाँ पे जो फ़िश है ये एक सिंबल है, कंटिन्यूअसली हमें शो कर रही है किस चीज़ को, प्यास को, पानी को और शांति को। यहाँ पे हमने मेन फ़िश को इसलिए यूज़ किया है क्योंकि एक फ़िश ही है जो कि पानी के बिना नहीं रह सकती है, उसको पानी चाहिए ही चाहिए ज़िंदा रहने के लिए। और यहाँ पे जो अंबेडकर हैं वो बहुत प्यासे हैं, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा प्यासे हैं कि हमने उनको फ़िश का नाम दे दिया एक तरीके से, कि उनको बहुत ज़्यादा नीड है पानी की, वो प्यासे हैं लेकिन वो पानी पी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ अनटचेबल हैं इसलिए, क्योंकि वो लोअर कास्ट से हैं इसलिए। The teacher tells Ambedkar that if he cut his hair regularly then he would not feel so thirsty. अब यहाँ पे जो उनके टीचर हैं इतना पढ़े लिखे होने के बावजूद, क्योंकि पुराने टाइम में तो यही सब बहुत ज़्यादा चलता था कि जाति है, ऊंच जाति है, नीची जाति है, तो भले ही वो टीचर थे तो वो ये सब बात नहीं मान रहे थे कि मतलब अगर बच्चा प्यासा है तो उनको पानी देते नहीं, लेकिन वो सोचते थे कि अगर ये नलका छुएगा तो फिर जो पूरा पानी है वो पॉल्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे वो अपनी तरफ से तर्क दे रहे हैं कि अगर तुम अपने बालों को ऐसे ही खुले रखोगे, बड़े-बड़े रखोगे तो तुम्हें गर्मी तो लगेगी और गर्मी लगेगी तो फिर तुम्हें प्यास भी लगेगी, तो तुम रेगुलरली ही अपने बाल काटा करो ताकि तुम्हें प्यास ना लगे। ठीक है, तो यहाँ पे इस बात का कुछ मतलब नहीं है वैसे तो, लेकिन वो टीचर जो है उसकी बातों को अनदेखा करके अपना तर्क दे रहे थे ताकि जो पानी की बात चल रही है, अंबेडकर बोल रहे हैं कि वो प्यासे रह जाते हैं, उसके लिए उनको कुछ अलग से व्यवस्था ना करनी पड़े, क्योंकि अलग से एक व्यवस्था तो की हुई है उस पियन की जो स्कूल का चपरासी है, लेकिन वो ध्यान नहीं देता है ना, रिंग बजते के साथ ही चला जाता है, रुकता ही नहीं है उसको पानी देने के लिए। क्यों? क्योंकि वो सोचते कि वो किसी अछूत को पानी कैसे देगा, इसलिए वो भी चला जाता है। Ambedkar thinks to himself that no barber in the village would cut the hair of an untouchable. अब अंबेडकर जो है वो खुद में ही सोचने लग जाते हैं कि चलो अगर मैं बाल कटवा भी लेता हूँ, लेकिन हमारे गांव में ऐसा कोई बार्बर है ही नहीं जो किसी अछूत के बाल काटेगा। A lot of disembodied hands with pointing fingers are shown in the graphics. तो जब हम ग्राफिक्स को देखेंगे, आर्ट को देखेंगे, तो उसमें ऐसे दिखाया हुआ है कि कोई अपर कास्ट का इंसान है जो कि किसी लोअर कास्ट के इंसान को अपने हाथों के थ्रू उसको नीचा दिखा रहा है, अपने फिंगर्स को यूज़ करके उसको नीचे दिखा रहा है। जब हम लड़ाई करते हैं तो अपनी एक उंगली दिखा के उसको डांटते हैं, फटकारते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे फिंगर्स को यूज़ किया हुआ है अपर कास्ट के लोगों ने लोअर कास्ट के लोगों के लिए, जब हम ग्राफिक्स देखेंगे उसमें। These may belong to the upper castes or to untouchables according to interpretation, but they seem to belong to the upper caste because these pointing fingers are shown when Ambedkar is told to go away from the water pump. अब जब हम आर्ट में देखेंगे तो ये फिंगर्स किस तरीके से, जब, जब लड़ाई होती है दो लोगों में तो हम हाथ दिखा के, उंगली दिखा के डांटते हैं, इसी तरीके से जो अपर कास्ट के लोग हैं वो लोअर कास्ट के लोगों को अपने हाथ का यूज़ करके डांट के, फटकार के, उनकी बेइज्जती करके उनको भगाते हैं। ठीक है, जैसे कि हम देख सकते हैं कि जब अंबेडकर पानी के पंप के पास गए थे, वाटर पंप के पास, तो उनको किस तरीके से डांट के भगाया था। तो यहाँ पे I am not using any kind of art, I will just tell you, तो आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं। Here we will only discuss the story. Okay, all throughout the book Cassius remarks have a trail of hands pointing to the oppressed. अब हम पूरी बुक में जब हम देखेंगे तो कैसे दिखाया गया है कि एक निशान है, इसको हम एक सिंबल की तरह यूज़ करते हैं, किस लिए? किसी को भी दबाने के लिए, नीचा दिखाने के लिए। और नीचा किसको दिखा रहे हैं हम यहाँ पे? अनटचेबल्स को, जो नीची जाति से बिलोंग करते हैं उनको। Whereas the Mahars, untouchables, leave a trail of footsteps wherever they go, the fist is a symbol of strength. अब देखो जो अपर कास्ट के लोग हैं वो नीचे दिखाने के लिए फिंगर्स का यूज़ करते हैं, हाथों का इस्तेमाल करते हैं, जबकि जो महार्स हैं, महार्स एक लोअर कम्युनिटी का नाम है, यानी लोअर कास्ट, जो नीची जाति के लोग हैं वो फुटस्टेप्स का इस्तेमाल करते हैं और उनका जो फिस्ट है यानी मुट्ठी जो है वो स्ट्रेंथ का सिंबल है।
The art of the Vyam is symbolic and suggestive because the head of the water pump is initially shown as a woman's head. अब दुर्गा बाई व्याम और सुभाष व्याम जो हैं, इन दोनों ने जो भी आर्ट का इस्तेमाल किया है वो सब सिम्बॉलिक हैं, ठीक है। जैसे हाथ का इस्तेमाल किया है, फिंगर्स का इस्तेमाल किया है, किस लिए? जो अपर कास्ट के लोग हैं वो लोअर कास्ट के लोगों को अप्रेस करने के लिए, डिमीन करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। जबकि जो महार्स हैं वो फुट स्टेप्स का यूज़ करते हैं और जो मुट्ठी है, फिस्ट है, वो उनके स्ट्रेंथ का सिंबल है। तो जो भी आर्ट इन्होंने यूज़ किए हैं वो सब सिम्बॉलिक हैं, ठीक है। और जैसे यहाँ पे इन्होंने वाटर पंप को एक वुमेन के हेड से कंपेयर किया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो वुमेन का हेड हम यूज़ कर रहे हैं, जो भी उन्होंने यूज़ किया है वुमेन का हेड, वो किसके लिए है? वाटर पंप के लिए है। This shows that water collecting water, washing, cleaning is mainly women's work. अब ये चीज़ क्यों ऐसे दिखाया है कि वुमेन हेड क्यों दिखाया है वाटर पंप को? क्योंकि कलेक्टिंग वाटर, वॉशिंग, क्लीनिंग, ये सारी चीज़ें, ये जो सारे काम है ये औरतों के काम है, ठीक है। ये सारे पानी से रिलेटेड जो भी काम है ये औरतों के काम है, इसलिए वुमेन के हेड से सिंबलाइज किया गया है वाटर पंप को। In between the head of the water pump becomes that of an elephant and is shown to shed tears. अब आगे चलते चलते जब हम आगे कहानी पढ़ेंगे तो वाटर पंप किससे सिंबलाइज किया गया है? एक एलिफेंट से, जो कि क्या कर रहा है? रो रहा है, जिसके आंसू निकल रहे हैं। This shows us how the Vyam brings an animal imagery. It also shows us that the water pump itself a machine is shedding tears at Ambedkar's predicament, but the unfeeling heart of the upper caste do not yield और मेल्ट। तो यहाँ पे जो व्यायाम्स हैं, इन्होंने जो भी इमेजिनरी को यूज़ किया है, एनिमल इमेजिनरी को यूज़ किया है, और वो क्या दिखा रहे हैं कि वाटर पंप जो है वो खुद एक मशीन है और इतना ज़्यादा मतलब जो अंबेडकर की जो हालत है, उसकी स्थिति है कि एक मशीन भी रोने लग जाए, लेकिन जो अपर कास्ट के लोग हैं उनका दिल बिल्कुल भी नहीं पिघलता उनके इस हालत को देख के। Then there is a picture of animals drinking water in greens and blues and an opposite image of Ambedkar in dull yellows and orange because the village turns into a desert when Ambedkar tries to quench his thirst. Thus even animals can drink water and get their hair trimmed, but the Dalits cannot. उसके बाद हम एक और पिक्चर देखेंगे जिसके अंदर एनिमल्स जो है वो पानी पी रहे हैं और सब कुछ ब्लू है, यानी पूरा नेचर जो है वो बिल्कुल हरा भरा है। और उसी के दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अंबेडकर है जो कि बिल्कुल डल येलोज ऑरेंज में है, या मतलब सूखा विलेज समझ लो, ठीक है। जो पूरा विलेज है वो ड्राई है, यानी जो एनिमल है उनके लिए सब कुछ अच्छा है, ग्रीन है, पानी भी है, खाना भी है, लेकिन जो अंबेडकर हैं यानी जो दलित को प्रेजेंट कर रहे हैं, यहाँ पे जो अंबेडकर है वो सारे दलित्स को प्रेजेंट कर रहे हैं और ये उनके खुद की कहानी है। तो यहाँ पे हम इस पिक्चर से ये देख सकते हैं कि एक तरफ तो जानवर हैं जो कि आराम से खुले में जी रहे हैं, पानी पी रहे हैं, भूख मिटा रहे हैं, और दूसरी तरफ अंबेडकर जो इंसान होने के बावजूद अपनी प्यास को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और उनको अब यहाँ पे एक चीज़ महसूस हुई कि जो जानवर हैं वो भी पानी पी सकते हैं, ठीक है, लेकिन हम दलित नहीं पी सकते, यानी यहाँ पे दिखा रहे हैं कि एनिमल से भी नीचे की पोजीशन पे हैं ये लोग, ठीक है। जो इनकी पोजीशन है पूरे समाज में दलित लोगों की, वो जानवरों से भी नीचे है। Ambedkar is described as an ox in the oil press going round and round in circles. Again, animal imagery is used for the Dalits. यहाँ पे अंबेडकर को एक ऑक्स की तरह डिस्क्राइब किया गया है जो कि सर्कल में ही घूमे जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हम ये जो अंबेडकर की हालत शो कर रहा है, ये एक तरीके से पूरे दलित कम्युनिटी को शो कर रहा है, उनकी हालत को रिप्रेजेंट कर रहा है। In fact, there is a news clipping about Dalit being killed for harvesting grain. The harvesting machine is shown to be crying at the treatment meted out to the Dalits by the upper castes. अब हाल ही में एक न्यूज़ भी आई थी कि दलित लोगों को मार दिया गया है, किस लिए? क्योंकि वो फसल काट रहे थे, हार्वेस्टिंग कर रहे थे, ठीक है। और जो मशीन है, ऐसा दिखाया गया है कि इनकी हालत में मशीन को भी रोना आ गया। जो भी दलित हैं उनकी हालत पे मशीन को भी रोना आ गया, लेकिन जो अपर कास्ट के लोग हैं उनका दिल अब तक नहीं पिघला। तो अभी तक जो भी हमने इमेजेस को डिस्कस किया उन सबको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि एग्जाम पॉइंट व्यू से देखें तो ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, कि कौन सी चीज़ किसके सिंबॉलिक थी, तो उसको याद रखना है। अब हम आगे चलते हैं अपनी कहानी पे। Ambedkar has no mother. He and his brothers and sisters are looked after by his aunt. The aunt, however, is not much use because she is herself ill most of the time. अब अंबेडकर की माता जी नहीं है और उनके भाई बहनें यानी सिबलिंग्स हैं और उनकी देखभाल उनकी बुआ करती हैं, ठीक है। द आंट हाउएवर, क्योंकि अब देखो जो उनकी बुआ है वो उनका ध्यान इतना नहीं रख पाती क्योंकि वो खुद ही बीमार रहती हैं ज़्यादा time. Thus Ambedkar and his siblings have to cook for themselves and they usually cook pulao because that is the easiest. तो इसलिए जब उनकी तबीयत ख़राब रहती है उनकी बुआ की, तो अंबेडकर और उनके जो भाई बहन हैं वो ज़्यादातर पुलाव ही बनाते हैं क्योंकि ये बहुत ईजी है, बाकी सारे खानों से ये बहुत इजी है, इसलिए वो हमेशा पुलाव ही बनाते हैं। Now it is shown the Ambedkar family is not in a bad condition as some of the other Dalits because his grandfather had joined the British army which gave him a better status. अब हम यहाँ तक तो अच्छे से देख सकते हैं कि उनकी जो कंडीशन थी, ठीक है, बाकी जो दलित हैं उनके अकॉर्डिंग इनकी कंडीशन थोड़ी अच्छी थी क्योंकि ये फाइनेंशियली स्ट्रांग थे और इनका वैसे भी अच्छा स्टेटस था, क्योंकि जो उनके ग्रैंडफादर थे अंबेडकर के, उन्होंने ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन किया था जो कि उनका अच्छा स्टेटस बनाती थी बाकी लोगों के आगे, और फाइनेंशियली भी ये वीक नहीं थे। His father had also joined the service of the British.
This again shows that the British helped the cause of the Dalits as also discussed above. अब क्योंकि इनके ग्रैंडफादर जो थे वो ब्रिटिश आर्मी में थे, तो इसलिए इनके फादर ने भी ब्रिटिश सर्विस को ज्वाइन कर लिया। अब हमें इस बात से पता चलता है कि जो उस वक्त ब्रिटिशर्स थे उन्होंने दलित की हेल्प करी थी, ना कि वो उनको नीचा दिखाते थे जैसे कि अपर कास्ट के लोग करते थे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ब्रिटिशर्स जो थे दलित लोगों की मदद करते थे उस टाइम पे। Ambedkar's father was working in a dry area where the British wanted to dig a deep well to help with the water problem. So it is all the more ironical that Ambedkar himself is not allowed to drink water when his father works for making water available to other people. तो अंबेडकर के पिता जहाँ पे काम करते थे वहाँ पे भी बहुत सूखा सा एरिया था और वहाँ के जो ब्रिटिशर्स थे वो चाहते थे कि एक बड़ा सा कुआँ खुदवाए जो बहुत गहरा हो, जिसके अंदर बहुत सारा पानी हो और आसपास के लोगों की पानी की जो समस्या है सब ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत आयरॉनिकल है कि मतलब जो बाप है वो पानी दूसरों के लिए अवेलेबल करवा रहा है और दूसरी तरफ जो बेटा है वो प्यासा मर रहा है। तो यहाँ पे ये चीज़ थोड़ी सी आयरॉनिकल हो गई कि जो अंबेडकर थे उनको पानी पीने को नहीं दिया जाता था और उनके पिता जो हैं वो लोगों के लिए पानी अवेलेबल करवा रहे हैं। तो मतलब जो जड़ थी समस्या की वो ये नहीं था कि वो गरीब थे या उनके पास पैसे नहीं थे या फिर उनका जो स्टेटस है वो अच्छा नहीं था या फिर और कुछ, लेकिन जो मेन दिक्कत है वो ये थी कि वो अनटचेबल थे, वो नीची जाति से बिलोंग करते थे, वो महार कम्युनिटी के थे। Now Ambedkar father cannot come home to visit them, so one day it is decided that Ambedkar with his brothers will go to the place where their father works. अब क्योंकि उनके पिताजी बहुत दूर काम करते थे तो वो वापस उनसे मिलने नहीं आ सकते थे, तो एक दिन डिसाइड किया कि जो अंबेडकर हैं अपने भाइयों के साथ उनके पास मिलने के लिए जाएंगे जहाँ पे उनके पिता काम करते हैं। They all get ready in new clothes and even gold chains so that everybody thinks they are Brahmins because they are so well dressed. अब देखो जब ये, क्योंकि ये पहली बार रेलगाड़ी देख रहे थे, पहली बार ट्रेन देख रहे थे और इनको बहुत एक्साइटेड थे कि वो अपने पिताजी से मिलने वाले हैं, तो ये बहुत अच्छे से तैयार हो गए, उन्होंने अच्छे अच्छे नए कपड़े पहन लिए, यहाँ तक कि उन्होंने सोने की चेन भी पहन ली ताकि सबको लगे, जो भी देखे इनको उन सबको लगे कि ये कोई नीची जाति से नहीं बल्कि ये तो ब्राह्मण्स हैं, ठीक है, क्योंकि उन्होंने अच्छे कपड़े पहन रखे थे। Their aunt is going to stay back home and the neighbours are going to look after her. अब उनकी जो आंटी है यानी बुआ जो है वो वापस से घर आ गई और जो बाकी के पड़ोसी लोग हैं वो लोग अब इनका ध्यान रखेंगे क्योंकि वो हमेशा बीमारी रहती हैं ज़्यादातर, ठीक है। It is the first time that they are going to travel in a train, so they are very excited and greatly looking forward to it.
So their time on the train passes happily by, but more troubles greet them at the other end. तो ये लोग फर्स्ट टाइम जा रहे हैं ट्रेन से, उन्होंने कभी ट्रेन नहीं देखा है, तो ये लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, बहुत खुश हैं और उनकी जो जर्नी है अभी तक ट्रेन के अंदर तो बहुत अच्छी जा रही थी, लेकिन अब परेशानी आएगी जब ये ट्रेन से नीचे उतरेंगे। Their father's peon has not come, so the children are in a quandary as to how to go their father's village that is several miles away. अब क्योंकि देखो यहाँ पे क्या हुआ था कि जब इन्होंने बात की थी अपने फादर से तो उन्होंने डिसाइड किया था कि वो मिलने जाएंगे वहाँ पे जहाँ पे इनके पिताजी काम करते हैं। लेकिन जब इन्होंने लेटर लिखा अपने पिताजी को कि हम आने वाले हैं, तो इनके पिताजी के जो पियन थे, जो उनके असिस्टेंट थे, जो चपरासी थे, जो उनके लिए काम करते थे, वो इनका लिखा हुआ ये लेटर उनके पिता को देना भूल गए और, और इसलिए उनके पिता को ये नहीं पता कि बच्चे कब आने वाले हैं और कब ये अपनी तरफ से गाड़ी उनके लिए भेजेंगे स्टेशन पे। तो यहाँ पे एक छोटी सी दिक्कत हो गई। अब देखो उनके फादर के जो पियन है वो लेने नहीं आए इनको स्टेशन पे। अब ये जो बच्चे हैं क्योंकि पहली बार आए हैं तो ये लोग बहुत ज़्यादा व्याकुल हैं, डरे हुए हैं और इनको ये भी नहीं पता है कि इनके पिता का जो घर है जहाँ वो काम करते हैं वो कितनी दूर है। मतलब एक तरीके से यही समझ लो कि अनजान जगह पे जाके ये लोग फंस गए हैं और इन्हें नहीं पता कि किधर जाना है। The station master comes and says that they must be Brahmins, they are so well dressed, he shows some concern for them. तो उसके बाद जब ये लोग स्टेशन पे बहुत देर तक इंतज़ार करते रहे लेकिन कोई नहीं आया, तो वहाँ पे स्टेशन मास्टर आए और उसने सोचा कि ये तो पक्का ब्राह्मण ही होंगे क्योंकि इन्होंने इतने अच्छे से कपड़े पहने हुए हैं। तो वो वहाँ पे जाके उनको सिंपैथी दिखाने लगा, ठीक है, क्योंकि वो सोच रहा था कि ये लोग ब्राह्मण हैं इसलिए। But this concern vanishes when Ambedkar blurts out that they are untouchables. लेकिन ये जो उनकी चिंता थी, वो जो अपनी सिंपैथी दिखा रहे थे, ये एक सेकंड के अंदर गायब हो गई। क्यों? क्योंकि स्टेशन मास्टर ने बातचीत के अंदर ही अंदर उसने एकदम से पूछ लिया कि कौन हो तुम लोग। तो तुरंत अंबेडकर ने एकदम से बोल दिया कि हम महार कम्युनिटी से हैं, यानी अछूत हैं, अनटचेबल्स हैं, ठीक है। Thus the train is symbolized as a snake, it is poisonous as even here they experience caste. तो अब इतना कहते ही जो स्टेशन मास्टर है उसके तो चेहरे का रंग ही उड़ गया, मतलब समझ लो वो, क्योंकि अब उसको पता लग गया कि ये लोग नीचे जाति से हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो उनकी ट्रेन है उसको किस तरीके से सिंबलाइज किया गया है, एक सांप के रूप में, जो कि बहुत ही जहरीला है। अब जहरीला क्यों है, ये जो प-, पूरी कंडीशन हम देख रहे हैं उसके ऊपर ही ये सारा दिखाया गया है। तो उसके बाद स्टेशन मास्टर जो है इनसे पूछता है और जैसे उसको पता लगता है कि ये लोग अछूत हैं तो ये वापस अपनी जगह पे जाके बैठ जाता है और फिर बहुत देर तक ये ऐसे ही देखता रहता है कि ये लोग इंतज़ार कर रहे हैं।
और वहाँ पे जितने भी टोंगा वाले थे, जो भी गाड़ी वाले थे, उन सबने अंबेडकर को बोलते हुए सुन लिया था कि वो एक नीची जाति से है। जब वो अपनी जाति बता रहे थे स्टेशन मास्टर को तो सबने सुन लिया था, ठीक है। तो none of the tonga walas are ready to take them because they are untouchables. तो वहाँ पे कोई भी तैयार नहीं था उनको अपनी गाड़ी में बिठाने के लिए, क्योंकि उनको पता था कि ये लोग अनटचेबल हैं इसलिए। Finally it is decided that they will pay double the fare and will themselves drive the tonga while the tonga walas walks besides them. पहले तो कोई भी टोंगा वाला तैयार नहीं हो रहा था, ठीक है। तो इनकी तरफ से जो स्टेशन मास्टर है वो जा जा के पूछ रहा था कि अगर वो बिठाएंगे इनको लेके जाएंगे, लेकिन सबने मना कर दिया। तो फिर थोड़ी देर बाद फिर से स्टेशन मास्टर वाला आता है और फिर ये इनसे आके पूछते हैं अंबेडकर से और इनके भाई बहनों से कि क्या वो डबल पे करेंगे। तो ये बोलते हैं कि हाँ, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम कर देंगे, ठीक है। तो जो बाकी टोंगा वाले हैं, जब स्टेशन मास्टर बोलते हैं उनसे तो वो लोग मना कर देते हैं, लेकिन फिर स्टेशन मास्टर बोलते हैं किसी एक को जाके कि देखो तुम्हें खुद से गाड़ी चलानी नहीं पड़ेगी और तुम्हें डबल पे भी मिलेगा। तो फिर वहाँ पे एक टोंगा वाला हाँ कर देता है, क्योंकि उसको गाड़ी भी नहीं चलानी पड़ेगी और उसको डबल किराया भी मिलेगा। और उसका क्या करना है, सिर्फ वो साथ साथ चलेगा, अपनी गाड़ी के साथ साथ पैदल चलेगा, और गाड़ी जो है वो अंबेडकर और उसके भाई बहन ही चलाने वाले हैं। And then they continue this way till midnight. At night they stop to eat the food that their aunt has packed for them, but the food is spicy, they need water. तो फिर उसके बाद ये चल पड़े, फिर आधी रात हो ही गई मतलब समझ लो। उसके बाद जब रात में ये लोग किसी स्टॉप पे रुके खाना खाने के लिए, जो कि उनकी बुआ ने पड़ोसियों को कह के इनके लिए बनवाया था, ठीक है। और ये जो फूड है ये बहुत स्पाइसी था, तो इनको पानी की ज़रूरत तो पड़नी ही थी। The Tonga Wala has disappeared to a nearby village to get some food and water for themselves. तो जो टोंगा वाला है वो एकदम से गायब हो गया, क्योंकि वो तो साथ साथ ही चल रहा था, लेकिन जब ये खाना खाने के लिए रुके तो वहाँ पे टोंगा वाला भी चला गया अपना खाने के लिए। Ambedkar and his siblings have a problem finding water as they are untouchables. The Tonga Wala comes back and suggests that they pretend to be Muslim and ask for water at the toll booth. Ambedkar और उसके जो भाई बहन हैं उनको पानी ढूंढने में थोड़ी मुश्किल हो गई। क्यों? क्योंकि वो अनटचेबल्स हैं और वहाँ के जो लोग हैं सबसे पहले यही पूछते हैं कि तुम कौन हो, यानी वो जाति जानने की कोशिश करते हैं इस डर से कि अगर वो अछूत हुए और उन्होंने पानी दे दिया तो फिर वो भी अछूत ना हो जाए, वो भी अशुद्ध ना हो जाए, इसलिए। तो जो टोंगा वाला है वो उनको एक आइडिया बताता है कि तुम जाओ टोल बूथ पे और वहाँ पे जाके पानी मांगो और दूसरों को बोलो कि वो मुस्लिम है, यानी उनकी जो रियल पहचान है वो ना बताएं, वो क्या बताएं कि वो मुस्लिम है। Muslims are also considered low but untouchables are even lower than Muslims. However the man at the toll booth sees through their ploy and refuses to give them water.
अब देखो मुस्लिम जो है वहाँ के उस वक्त की सोसाइटी में मुस्लिम लोग भी नीचे ही माने जाते थे, लेकिन वो जो महार्स कम्युनिटी थे उनसे तो ऊंचे ही थे, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने बोला कि वो मुस्लिम बनकर जाएं और पानी मांगे। अब क्योंकि जब ये गए उनके पास पानी मांगने तो जो भी टोल बूथ पे लोग खड़े थे उन्होंने पहले ही देख लिया इनकी चाल ढाल से, और जब इन्होंने पानी के लिए बोला तो फिर उन्होंने मना कर दिया। Somehow they spend the night without food और वाटर, यानी हम देख सकते हैं कि उनको पानी एंड तक मिला ही नहीं। और पानी ना मिलने का रीज़न क्या था? उनकी नीची जाति, ठीक है, उनकी untouchability. तो फिर उन्होंने कैसे भी मैनेज किया, पूरी रात उन्होंने बिना खाना खाए और बिना पानी पिए गुजारा। Then the next morning they resume their journey to their father's village, और उसके बाद अगली सुबह वो दोबारा से अपनी यात्रा को शुरू करते हैं अपने फादर के विलेज जाने के लिए। Now suddenly the Tonga wala jumps on the tonga and drives it himself, which seems strange because earlier he refused to do so because of their untouchable status. अब यहाँ पे एक अजीब सी चीज़ क्या हुई कि जब ये लोग मॉर्निंग में निकले अपने फादर के गांव के लिए, दोबारा से उन्होंने जर्नी शुरू करी, तो जो टोंगा वाला है वो पहले मना कर रहा था कि वो गाड़ी नहीं चलाएगा क्योंकि उनके साथ अछूत लोग हैं, लेकिन अब उसने क्या किया, अचानक से कूद के आया और ख़ुद से ही चलाने लग गया। Finally, the mistake is released that they had written a letter to their father about their plans to visit, but the father's peon forgot to give the letter to their father, so he had no idea that the children would be coming. तो मतलब जब ये लोग फाइनली अपने फादर के पास पहुंच गए तो उन्होंने बातचीत की, तो वहाँ पे जो मिस्टेक है वो ये निकल के आया कि जो उनका पियन था वो उस लेटर को उसने रिसीव तो किया, लेकिन उसने उनके फादर को देना भूल गया, और इसलिए जो भी हुआ कि उनके फादर भेज नहीं पाए किसी भी गाड़ी को उनको लाने के लिए। So this is one incident of his lifetime that Ambedkar never forgot. तो उनकी ज़िंदगी का ये ऐसा इंसिडेंट था जो कि वो कभी नहीं भूले। तो यहाँ पे हमारा पार्ट वन जो है जिसका नाम है वाटर, वो ओवर हो गया, और इसमें हमने दो इंसिडेंट देखे, जब वो बचपन में यानी जब वो टेन ईयर ओल्ड के थे, स्कूल में थे, जब उनको पानी पीने नहीं दिया गया, और उसके बाद जब ये अपने फादर के घर जाने वाले थे तो रास्ते में जब इनको भूख लगी लेकिन इनके पास पानी नहीं था और ये अवेलेबल भी नहीं करा पा रहे थे। क्यों? क्योंकि उनकी जाति की वजह से। तो अब हम शुरू करते हैं हमारा पार्ट टू जो कि है शेल्टर, और ये कब हुआ था? 1917 में। Part 2 is based on a later incident in Ambedkar's life when he returned from USA and his abroad travels where he had gone to study. अब पार्ट टू कब हुआ? जब वो अब्रॉड से वापस आए इंडिया में, यानी यूएसए वो गए थे स्टडी के लिए, और जब उनकी स्टडी कंप्लीट हो गई तो वापस इंडिया आए। His study had been financed by the Maharaja Sayaji Rao of Baroda and now he was committed to work for him in return.
अब जो भी उनके पढ़ाई का खर्चा था जो अब्रॉड में हुआ वो महाराजा सायाजी राव ने किया, ठीक है। और अब उनको इसके बदले में उनके लिए काम करना पड़ेगा, यानी अंबेडकर को इनके बदले में काम करना पड़ेगा क्योंकि इनकी पढ़ाई का जो भी खर्चा था वो महाराजा सायाजी राव ने किया था। For this he had left many other better jobs that he could have got abroad. और इसकी वजह से इन्होंने अच्छे अच्छे जॉब्स को भी ठुकरा दिया जो कि इनको अब्रॉड में मिले थे। This section is again framed by a conversation that Ambedkar has with another person. He tells the other man about his predicament that he now needs a place where he can stay in Baroda. अब यहाँ पे जो एक चीज़ समझनी है कि जो महाराजा थे बड़ौदा के, उन्होंने सारे खर्चे उठाए, ठीक है, अंबेडकर के जो भी उन्होंने अब्रॉड में स्टडी की, और अब जब वो वापस आए हैं बड़ौदा में किसके लिए, ताकि वो उनके लिए काम कर सके, जो महाराजा है उनके लिए काम कर सके। और सिर्फ इसी की वजह से, रीज़न यही है कि उनको काम करना पड़ रहा है क्योंकि उनके सारे खर्चे महाराजा ने उठाए हैं, तो इसलिए उन्होंने अच्छी अच्छी जॉब भी छोड़ दी। अब यहाँ पे दिक्कत ये है कि ये बड़ौदा तो आ गए हैं पर ये रहेंगे कहाँ। तो ये अपनी सारी स्थिति जो है इतनी बुरी मुश्किल में ये फंस चुके हैं कि ये कहाँ रहेंगे। तो ये सब एक आदमी के साथ डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम को। The other man presumes that he will stay in a hotel और with some friends, but he does not realise Ambedkar's predicament. तो जो दूसरा इंसान था जो कि अंबेडकर अपनी बात बता रहे थे, उसको अपनी स्थिति बता रहे थे ताकि वो इंसान उसकी हेल्प करे, लेकिन उसने क्या सोचा कि वो किसी होटल में ठहर लेगा या फिर किसी और फ्रेंड के घर ठहर लेगा, लेकिन उसने उसकी स्थिति को समझने की कोशिश नहीं करी। No Hindu hotel would let an untouchable stay there and he did not have any untouchable friends in Baroda. जब तक ये बड़ौदा से बाहर थे, दूसरे देश में थे, अब्रॉड में थे, स्टडी कर रहे थे, तब तक ये सब कुछ भूल चुके थे कि वो अछूत हैं, क्योंकि वहाँ पे ये सब डिस्क्रिमिनेशन नहीं होते कि कोई ऊंची जाति नीची जाति, वहाँ पे सब बराबर है। लेकिन जैसे ही इन्होंने इंडिया में एंटर किया तो इनको ये बात याद दिला दी गई कि वो एक अछूत हैं। और अब यहाँ पे मुश्किल ये है कि वहाँ पे कोई भी हिंदू होटल में उनको रहने के लिए नहीं देगा क्योंकि ये अछूत हैं, अनटचेबल हैं, ठीक है।
यहाँ
वहाँ पे बड़ौदा में इनका कोई भी फ्रेंड नहीं है जो उनकी ही तरह अनटचेबल हो, तो यहाँ पे कहाँ रुकेंगे वो, ये मुश्किल आ चुकी है। He asked the Tongawalas nearby and found out that there was an Parsi inn nearby. तो फिर उन्होंने आसपास के टोंगा वालों से पूछा कि कोई यहाँ पे होटल है या फिर कोई रहने की जगह जहाँ पे अनटचेबल्स को रुकने के लिए, ठहरने के लिए कोई परेशानी नहीं हो।
तो
तो फिर उनको थोड़ी देर बाद पता चला कि यहाँ पे आसपास ही एक पारसी इन है।
इन
का मतलब भी होटल ही होता है पारसी इन, यानी वो जो होटल है वो पारसी लोगों का है और वो वहाँ रुक सकते हैं।
तो ये जैसे उनको ये बात पता चली अंबेडकर को, तो उन्होंने उनको बहुत रिलीफ मिला कि चलो कोई जगह तो है जहाँ मैं रह सकता हूँ। तो उनको लग रहा था कि वो पारसी लोग हैं तो उनमें ये सब नहीं होता, अछूत या फिर नीची जाति ऊंची जाति। और जब वो वहाँ गए तो देखते हैं कि उनके साथ क्या हुआ। He was happy as he thought that Parsis are Zoroastrians and they don't believe in untouchability, but he was soon to be proved wrong. लेकिन जब वो सोच रहे थे कि उनमें कोई ऊंची जाति नीची जाति नहीं होती, untouchability नहीं होती, पर वो गलत साबित हुए। At the Parsi inn which they realized he did not have a Parsi name and that he did not have the traditional garments and thread that they wear, they told Ambedkar that he could not stay there. अब जब वो पारसी इन में गए तो उनको पता चला कि इनका तो नाम ही पारसी नहीं है, क्योंकि नाम से हम अंदाज़ा लगा लेते हैं ना, हिंदू है मुस्लिम है, तो इस तरीके से उन लोगों ने भी अंदाज़ा लगा लिया कि इसका तो नाम ही पारसी नहीं है, ना ही इसने ट्रेडिशनल कपड़े पहने हुए हैं, तो इसलिए उन्होंने वहाँ पे मना कर दिया कि वो उनके घर में नहीं रुक सकते, वो उस इन में नहीं रुक सकते। Ambedkar said that he could write a Hindu name in the register. After all, they would lose nothing if he stayed there. They would only earn some money. The caretaker agreed, but he tried to steer clear of Ambedkar's way. He avoided all contact with him and would only come twice a day to give lunch and dinner. अब देखो, जब पारसी इनमें अंबेडकर जाते हैं तो वहाँ के मालिक से इनकी मुलाकात नहीं होती है, बल्कि वहाँ का जो केयर टेकर है उससे इनकी मुलाकात होती है और केयर टेकर ही उसको पहचान लेता है कि वो पारसी नहीं है, किसी और धर्म से है। और वही बोलते हैं कि उसके कपड़े और जो भी उसने ट्रेडिशनल कपड़े नहीं पहने और उसका जो नाम है वो पारसी नहीं है, तो इसलिए वो मना कर देता है कि वो वहाँ नहीं रुक सकते। लेकिन उसके बाद अंबेडकर उसको बोलते हैं कि कोई बात नहीं, ऐसी बात है तो वो हिंदू नाम भी रख सकते हैं, क्योंकि जो केयर टेकर है उसको रजिस्टर में रिकॉर्ड करना पड़ता है सबके नाम कि कौन-कौन आया वहाँ पे स्टे करने के लिए।
अगर ऐसी
तो यहाँ पे केयर टेकर से ही सारी बातचीत हो रही है और फिर अंबेडकर बोलते हैं कि तुम्हारा क्या नुकसान होगा, बल्कि तुम्हारे पास तो पैसे आएंगे। अब यहाँ पे इन में बहुत दिनों से कोई ठहरने के लिए नहीं आया है, तो जो केयर टेकर है एक बार के लिए मान जाता है, यानी यहाँ पे केयर टेकर को सब कुछ पता है कि वो हिंदू नहीं है और ये ये जो बात है सीक्रेट है, ये इन दोनों के बीच में ही है और किसी और को नहीं पता कि वो पारसी नहीं है या फिर हिंदू भी नहीं है। तो यहाँ पे ये जो केयर टेकर है ये बहुत ज़्यादा बातचीत नहीं करता है, इससे दूरियां बना लेता है और इनके पास सिर्फ दो बार ही आता है, आठ बजे चाय नाश्ते के लिए, उसके बाद सीधे रात के नौ बजे, यानी ये सिर्फ दो बार आता है और बाकी टाइम अवॉइड करते हैं क्योंकि इसको भी पता है कि अंजाम क्या होगा।
सुबह
तो ये भी शांत है, किसी और को कोई बात पता नहीं चल रही है कि यहाँ पे इनमें कोई हिंदू नहीं है या फिर कोई पारसी नहीं है, बल्कि किसी और धर्म का इंसान ही रुका हुआ है। The place was dirty and dingy and almost inhabitable, but at least he had a place to stay. अब यहाँ पे हमें बता रहे हैं अंबेडकर की जहाँ पे वो रुके थे उस पारसी इन में वो जगह बहुत ही ज़्यादा गंदी थी, मैली थी और हर जगह मिट्टी जमी हुई थी, खिड़कियों पे बिल्कुल धूल जमी हुई थी, धुंधला सा था, मतलब बिल्कुल भी बसने योग्य रहने योग्य नहीं था।
अब
लेकिन वो क्या सोच रहे थे कि चलो कोई बात नहीं, उनके पास रुकने के लिए कोई जगह तो है।
And then 11 days passed by like this. In the meantime, Ambedkar was trying to find some accommodation which could be given to him by the Maharaja or the government. अब उस पारसी इन में इनके 11 दिन इसी तरीके से गुजरे, आराम से गुजरे और इन 11 दिनों के अंदर अंदर वो सोच रहे थे कि उनको कोई जगह मिल जाए ठहरने के लिए या फिर महाराजा की तरफ से या फिर गवर्नमेंट की तरफ से उनको कोई जगह मिल जाए रहने के लिए इन 11 दिनों में। On the eleventh day Ambedkar heard a big crowd gathered outside the inn. He thought maybe some tourist had come. अब ग्यारहवें दिन अंबेडकर ने बहुत ही क्राउड सुना, मतलब बहुत ही शोर शराबा आ रहा था बाहर से।
तो फिर
उनको लगा कि शायद टूरिस्ट वगैरह आए हैं, जैसे कि वो आए थे यहाँ पे रहने के लिए, तो वो भी यहाँ पे रुकने के लिए आए हैं। He found a group of angry Parsis outside who were almost ready to kill him.
तो फिर
ये उस वक्त जब बहुत आवाज़ आ रही थी तो ये अपनी लाइब्रेरी की बुक्स उठा रहे थे और बाहर की तरफ ही जा रहे थे। और जैसे ही ये बाहर गए तो उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग गुस्से में, पारसी लोग गुस्से में खड़े थे और उनको मारने ही वाले थे।
वहाँ
It was only because Ambedkar apologized and begged mercy that they spared him. और उस वक्त उन्होंने वैसे तो बहुत धमकियाँ दी कि तुम कब जा रहे हो यहाँ से, जल्दी जाओ, शाम तक खाली हो जाना चाहिए। अब यहाँ पे वो इसलिए बचे क्योंकि उन्होंने माफ़ी मांगी और इसलिए वो बच गए, उन लोगों ने इनको बख्श दिया।
how
However they demanded that he should leave immediately. और उन्होंने डिमांड किया कि वो जल्दी से जल्दी सब कुछ छोड़ के चला जाए यहाँ से। They would not allow him to stay even for a day more. और वो ये नहीं चाह रहे थे कि वो एक दिन भी वहाँ रुके, तुरंत ही चला जाए। Thorns are shown on Ambedkar's untouchable body as he has to leave the hotel. This is symbolic art as opposed to realistic ditto art. इस चीज़ को आर्ट के थ्रू कैसे दिखाया गया है कि अंबेडकर के पूरे शरीर पे, यानी अछूत शरीर पे कांटे लगे हुए हैं और उनको इस वक्त होटल को छोड़ के जाना ही जाना है क्योंकि ये उनकी मजबूरी है, तो इसलिए ये सिंबॉलिक है। बिल्कुल रियल में भी सेम जैसे हम देख सकते हैं, रियल में जिस तरीके से इमेजिन कर सकते हैं किसी की बॉडी पे बहुत सारे कांटे लगे हुए हैं, तो ये जो आर्ट है वो भी बिल्कुल डिटो ऐसे ही बनाई गई है जो कि रियल लगे। Ambedkar had still not got any accommodation from the Maharaja और द गवर्नमेंट. और उनको अभी तक कोई जगह नहीं मिली थी महाराजा और सरकार की तरफ से जहाँ पे वो रुक सके, तो अब तक उनको भटकना ही पड़ेगा। मतलब उनकी हालत देखो कैसी हो गई है कि उनके आसपास कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो उनकी बिरादरी का हो, जो अछूत हो, और यहाँ पे ना उनको पानी मिल रहा है किसी से, ना खाना मिल रहा है और ना ही कोई रहने की जगह है, मतलब बिल्कुल ही बेघर हो चुके हैं ये। He asked a Christian friend of his to help him out. The Christian friend said that he was open-minded but his wife was not, so he could not allow Ambedkar to stay. देखो अब इन्होंने अपने क्रिश्चियन फ्रेंड से पूछा कि क्या वो रुक सकते हैं या फिर हेल्प के लिए पूछा, तो उसने बोला कि देखो मैं तो ओपन माइंडेड हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो मेरी वाइफ है वो ओपन माइंडेड नहीं है, तो इसलिए तुम नहीं रुक सकते। Ambedkar realized that this was just an excuse. He remembered that his friend and his wife been Brahmins before they converted to Christianity.
had
अब इनको अच्छे से समझ आ गया अंबेडकर को कि ये एक चालाकी भरा जवाब है कि मैं तो ओपन माइंडेड हूँ, लेकिन मेरी वाइफ जो है वो ओपन माइंडेड नहीं है, तो इसलिए तुम नहीं रुक सकते। अब यहाँ पे इनको बहुत अच्छे से याद है अंबेडकर को कि ये जो लोग क्रिश्चियन बन चुके हैं अब, पहले वो ब्राह्मण थे, तो इसलिए क्योंकि जो उसकी वाइफ है वो पहले ब्राह्मण थी, तो इसलिए वो इनको अलाउ नहीं करेंगी कि इनके घर में कोई अछूत आए, क्योंकि वो ब्राह्मण थी, यानी अभी तक भी वो कट्टर ब्राह्मण ही है, वो बस चेंज हो गए हैं किसमें, क्रिश्चियन में। Thus he realize that a person who was an untouchable to a Hindu was also an untouchable to a Parsi and a तो अब इनको Realise हुआ कि कोई इंसान, कोई अछूत इंसान जो हिंदुओं के लिए भी अनटचेबल है और वो पारसी और क्रिश्चियन लोगों के लिए भी अनटचेबल ही होगा, यानी वहाँ पे हर जगह यही सब कुछ फैला हुआ था, ऊंची जाति नीची जाति अछूत, यही सब फैला हुआ था।
Christian.
क्योंकि पहले तो वो सोच रहे थे कि पारसी लोगों में ऐसा नहीं होता होगा, वो विश्वास नहीं करते हैं इन सब चीज़ों में, लेकिन जब वो पारसी इनमें गए तो उसके बाद अब इनको रियलाइज़ हुआ कि क्रिश्चियन में भी ये सब है, पारसी लोगों में भी ये सब है और हिंदू धर्म में भी ये सब है। Then he asked another friend of his for help. The friend said he had no problem but that his servant would leave if an untouchable come and stayed in his house. Taking the hint and not wanting to cause additional discomfort, Ambedkar took his leave.
तो
फिर अंबेडकर ने अब आगे एक और दोस्त से हेल्प के लिए पूछा तो उसके दोस्त ने कहा कि वो तो आने देगा, लेकिन उसका जो सर्वेंट है वो काम छोड़कर चला जाएगा अगर उसके घर में कोई भी अछूत आया तो। तो यहाँ पे जो, अ, अंबेडकर हैं वो भी बहुत बहस नहीं करना चाह रहे थे, क्योंकि उनको पता है कि ये सब कुछ एक बहाना है, ठीक है, तो इसलिए उनको भी ये रियलाइज़ हो रहा था कि ये सब एक बहाना है, तो ज़्यादा बहसबाजी ना करके उन्होंने भी हाँ कर दिया और फिर वहाँ से चले गए। Then he realized that he had absolutely no place to go to and the only option has to return to Bombay by the night train. अब यहाँ पे जब उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की कि कहीं उनको रहने की जगह मिल जाए, उन्होंने अपने सारे दोस्तों से पूछा, अब आखिर में इनको रियलाइज़ हुआ कि इनके पास सच में कोई भी जगह नहीं है वापस जाने को, तो इनके पास अब एक आखिरी एक ही ऑप्शन बचा हुआ है कि ये वापस से बॉम्बे चले जाए रात की ट्रेन से। He even had no place to spend the remaining hours until night, so he went to the Kamati Bagh garden to spend the time. अब इनके पास देखो मतलब रात नहीं हुई है अभी, रात होने में कुछ घंटे बाकी हैं, तो ये जो कुछ घंटे हैं इनके पास वो गुजारने के लिए भी कोई जगह नहीं है, तो ये क्या करते हैं, कमाठी बाग गार्डन में चले जाते हैं उन कुछ घंटों को स्पेंड करने के लिए। As Ambedkar lies in the Kamati Bagh garden in a pensive and contemplative state, the Vyam have shown Ambedkar himself as being the whole Kamati Bagh garden. तो अंबेडकर जो है कमाठी बाग गार्डन में जाके बहुत ही पेंसिव यानी बहुत ही उदास हैं, ये कंटेम्पलेटिव स्टेट में जाके लेट जाते हैं वहाँ पे। और यहाँ पे व्याम ने आर्ट के थ्रू दिखाया है जैसे कि वो खुद ही पूरा एक कमाठी बाग गार्डन हो।
This is accompanied by a news clipping that show us that even today upper castes don't want Dalits as tenants and they are often thrown out of accommodation and sometimes even killed. तो ऐसी ही कई सारी चीज़ें हम न्यूज़ में भी देखते हैं, ठीक है, और हमें पता चलता है कि अभी के टाइम में भी ये सब कुछ मौजूद है, यानी जो भेदभाव किए जाते हैं ऊंची जाति में, नीची जाति में, दलित लोगों के साथ, वो सब हम देख सकते हैं कि अभी भी मौजूद हैं, ठीक है। और अभी भी जो बाकी लोग हैं वो दलित लोगों को अपना किराएदार भी नहीं बनाना चाहते अछूत लोगों को, क्योंकि वो खुद भी अछूत ना हो जाएं इस डर से। और ये सारी चीज़ें कभी-कभी उन लोगों को फेस करनी पड़ती है जो दलित लोग होते हैं, अनटचेबल्स होते हैं, उनको कभी कोई जगह नहीं मिलती है, उनको बाहर भगा दिया जाता है, कूड़े की तरह फेंक दिया जाता है रोड पे, उनके पास कोई जगह नहीं है और कभी-कभी तो उनको मार भी दिया जाता है। तो ये था हमारा पार्ट टू यानी शेल्टर, कि उनको रहने की जगह ही नहीं मिली, अंबेडकर को रहने की कोई जगह नहीं मिली, वो कहाँ स्टे करे, तो इसलिए वापस ये बॉम्बे चले गए रात की ट्रेन से, ठीक है। तो ये था हमारा पार्ट टू शेल्टर जो कि ख़त्म हो गया। अब हम चलते हैं पार्ट थ्री पे जो है travel. Here we see Ambedkar and a team of his fellow mates going in a bus to visit Daulatabad. अब यहाँ पे जो अंबेडकर हैं और उनके साथी हैं वो बस में जा रहे हैं कहाँ पे, दौलताबाद घूमने के लिए। On the way first they have to stop at Chalisgaon as the untouchables there have invited Ambedkar. पर उनको चालीस गांव स्टॉप पे रुकना था, क्यों? क्योंकि उन्होंने अंबेडकर को भी अपने साथ में बुलाया था। When they arrive there at the station, the untouchables of Chalisgaon have come there to welcome Ambedkar. अब जब वो वहाँ पहुँचे तो चालीस गांव के सारे अनटचेबल्स लोग जो थे वो वहाँ पे पहुँच गए थे अंबेडकर का स्वागत करने के लिए। They have arranged a tonga for him while they are all themselves going to walk back to the village. Ambedkar starts out on his tonga ride. अब देखो उन्होंने अंबेडकर के लिए एक टोंगा भी, व्हीकल कह लो या फिर गाड़ी कह लो, उन्होंने अरेंज करवा दिया था ताकि वो उसमें बैठ के जाएं, जबकि जो वो लोग खुद थे वो पैदल जा रहे थे।
यानी
The tonga walas narrowly escapes a car that is coming and Ambedkar feels weird. इनका जो टोंगा वाला था जब वो देख रहा था कि सामने से गाड़ी आ रही है तो बिल्कुल कोने से लेके जा रहा था ये अपनी टोंगा को, तो इस चीज़ को देख के अंबेडकर जो है इनको थोड़ा अजीब लगा। And then he wonders why the tonga wala is driving in this awkward way. तो उनको अजीब लगा कि ये जो टोंगा वाला है इतने अजीब तरीके से क्यों चला रहा है। A little later as they have to cross the culvert over the river, the tonga takes a sharp turn and Ambedkar falls down into the water. थोड़ी देर बाद जब ये क्रॉस कर रहे थे एक रिवर को, तो वहाँ पे एक नाला था, ठीक है, कलवर्ट का मतलब होता है नाला जो कि रिवर के नीचे बना होता है। तो टोंगा वाला जो था उसने एक शार्प टर्न लिया, अचानक से मोड़ दी अपने टोंगा को और उसके बाद जो अंबेडकर है वो नीचे गिर गए पानी में। After they reached the village, Ambedkar asked the villagers how could they have done this to him and why the Tonga wala couldn't drive properly. तो जब वो गांव पहुंचे तो उन्होंने विलेजर से पूछा कि उनके साथ ऐसा क्यों किया गया कि ये जो टोंगा वाला है ये ठीक से क्यों नहीं चला रहा था। Now they come to know that he was not a tonga wala at all and that he was driving a tonga for the first time in his life. तो अब उनको पता चला कि ये जो टोंगा वाला है ये कोई भी मतलब ये ड्राइवर नहीं था और वो अपनी ज़िंदगी में पहली बार ही चला रहा था, इसलिए उसको अच्छे से चलाना नहीं आ रहा था, इसलिए वो डर डर के चला रहा था। He was actually just a villager who had been given the task of escorting Ambedkar to the village because none of the Tongawalas would agree to give a ride to an untouchable. तो ये जो टोंगा वाला है ये भी उन गांव के लोगों में से ही एक था, बल्कि ये कोई टोंगा वाला नहीं था, सचमुच में कोई ड्राइवर नहीं था, लेकिन इसको टास्क दिया गया था कि इसे अंबेडकर को विलेज तक लेके आना है। क्यों? क्योंकि रीज़न ये है कि बाकी जो टोंगा वाला थे वो बिल्कुल भी नहीं चाह रहे थे कि वो अपनी गाड़ी में किसी भी अछूत को बिठाए, किसी भी अनटचेबल को बिठाए। तो इसलिए गांव का ही एक आदमी था जिसने टोंगा वाला बन के और फिर अंबेडकर को अपने गांव में ले आए।
ने
The Tonga driver himself had suffered severe injuries in his arms and legs and had several broken bones due to his own. ये जो टोंगा वाला है जो कि गांव का ही एक विलेजर है, ये खुद बीमार रहता है हमेशा, इसको बहुत सारी चोटें लगी हुई हैं इसके आर्म्स में, लेग्स में।
फॉल।
क्यों? क्योंकि ये खुद ही गिरता पड़ता रहता है, ठीक है, मतलब इसको चलाना नहीं आता है इसलिए इसको चोटें लग जाती हैं। Thus Ambedkar realized that the villagers had, in order to save his dignity, risked, risked his very life. तो यहाँ पे जो अंबेडकर हैं एक तरीके से मान लो कि लीडर हैं अनटचेबल्स के लिए, ठीक है, और वो जीत चुके हैं, जो भी इनका होता है ना, दो तरफ से पार्टी होती है और कोई एक जीतता है, तो ऐसे ही यहाँ पे भी चल रहा था और ये जीत गए अनटचेबल्स के लिए, मान लो ये एक नेता है, तो इसलिए गांव के जो भी लोग हैं, चालीस गांव के लोग हैं, ये बहुत ज़्यादा खुश हैं और ये अपने गांव में इनको इनवाइट करते हैं, एक टोंगा वाला के थ्रू उसको भिजवाते हैं ताकि वो लेके आए अंबेडकर को, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हुई रास्ते में कि ये पानी में गिर गए क्योंकि वो जो टोंगा वाला था वो सचमुच में कोई टोंगा वाला नहीं था बल्कि गाँव का ही आदमी था, ठीक है। तो ये सब देख के यहाँ पे अंबेडकर जो है इनको रियलाइज़ हुआ कि गांव के जो लोग हैं वो अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए कितनी रिस्क उठा रहे हैं, ठीक है, अपनी लाइफ को दाव पे लगा रहे हैं, क्योंकि कोई टोंगा वाला जो थे वो बिल्कुल भी नहीं चाह रहे थे कि अंबेडकर या फिर कोई भी अनटचेबल उनकी गाड़ी में बैठे, उनके टोंगा में बैठे, तो इसलिए किसी एक विलेजर ने टोंगा वाला बन के और फिर अंबेडकर को अपने गांव में ले आए।
और एक
At the point where the untouchables of Chalisgaon are welcoming Ambedkar, the Vyams have symbolically represented this by showing a dancing peacock. यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं कि जो गांव के लोग हैं, चालीस गांव के लोग हैं, वो स्वागत कर रहे हैं अंबेडकर का। और आर्ट में हम कैसे देख सकते हैं कि एक डांसिंग पिकॉक है, ठीक है। रियल में हम देख रहे हैं कि यहाँ पे welcome कर रहे हैं अंबेडकर का, और इसी चीज़ को बुक में दिखाया गया है आर्ट के थ्रू। वहाँ पे एक पीकॉक है जो कि डांस कर रहा है। तो इस डांसिंग पीकॉक का मतलब है कि वहाँ पे वो लोग अंबेडकर का स्वागत कर रहे हैं। This is meant to show the villagers welcome to Ambedkar, और ये चीज़ हमें दर्शा रही है कि विलेजर्स जो हैं वो अंबेडकर का स्वागत कर रहे हैं। There are bats shown in the scene where Ambedkar falls from the bullock cart because bats are seen as bad omens. अब यहाँ पे कुछ ऐसे भी सीन है जहाँ पे अंबेडकर आ रहे थे अपने रास्ते में और जो टोंगा वाला था उनकी वजह से ये नीचे गिर गए पानी में। अब इस चीज़ को कैसे दिखाया है आर्ट के थ्रू कि एक मतलब जब वो बुलक कार्ट से नीचे गिरे, बैलगाड़ी से नीचे गिरे, तो इस सीन को आर्ट के थ्रू दिखाया गया है बैट्स के थ्रू, जो होते हैं ना चमगादड़, उसके थ्रू, क्योंकि ये बैड वुमेन होते हैं, अपशगुन होते हैं, क्योंकि बुरा हुआ, बुरा क्या हुआ कि वो पानी में गिर गए, नाले में गिर गए एक तरीके से, जो कि ब्रिज के नीचे था, तो इसलिए अब ये बुरा हुआ है, इसलिए यहाँ पे बैट्स के थ्रू इसको शो कर रहे हैं। तो अभी तक की कहानी क्या थी कि वो दौलताबाद में जा रहे थे घूमने के लिए अपने फेलो मेट्स के साथ, लेकिन उससे पहले उनको चालीस गांव जाना था और चालीस गांव में क्या किया लोगों ने, उनका welcome किया। अब उसके बाद ये जा रहे हैं दौलताबाद के फोर्ट पे, ठीक है। Next is their trip to the Daulata Fort. As soon as they reach there, they are eager to go straight to the famous fort and don't even wait for tea. Although they are thirsty, they want to see the fort before sunset. Ambedkar उनके साथ ही जो है ये लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, किस लिए, फोर्ट को देखने के लिए। शाम होने से पहले ही वो उस फोर्ट को देखना चाहते हैं जो कि बहुत फेमस है दौलताबाद में। और इन्होंने अभी तक चाय भी नहीं पी है और इनको बहुत प्यास लगी है, पर फिर भी ये जाते ही सीधे फोर्ट को देखना चाहते हैं ताकि शाम ना हो जाए, शाम होने से पहले देखना चाह रहे हैं। Daulatabad is a Muslim area. Along their journey they had told nobody that they were coming because being untouchables they wanted to travel anonymously without drawing attention to themselves. ये Daulatabad जो है ये एक मुस्लिम एरिया है, यानी वहाँ पे सब मुस्लिम लोग ही रहते हैं।
Themselves.
और जब ये जर्नी कर रहे थे तो वहाँ पे जाने से पहले उन्होंने किसी को भी इन्फॉर्म नहीं किया था कि ये लोग आ रहे हैं और या ये लोग अनटचेबल्स हैं, ये लोग अछूत हैं, ये ऐसे ही ट्रैवल करना चाह रहे थे, किसी को पता ना चले कि वो लोग कौन है, अछूत हैं या क्या हैं, ठीक है। तो ये ऐसे ही ट्रैवल करना चाह रहे थे, क्योंकि अगर ये बता देते कि ये अछूत हैं और वहाँ जाके ये फोर्ट देखने वाले हैं दौलताबाद में, तो फिर सारे लोग इनको ही देखते और बातें बनाते, इसलिए किसी की भी अटेंशन ना पड़े इनके ऊपर, इसलिए इन्होंने किसी को भी नहीं बताया कि ये वहाँ जा रहे हैं और या फिर ये अनटचेबल्स हैं। They had only informed their hosts In Daulatabad that they would be coming. अब इन्होंने सिर्फ किसको बताया था, अपने होस्ट को बताया था, यानी कोई एक जो मेन होगा उसको बताया था कि ये लोग आने वाले हैं दौलताबाद में। As they travel in the bus, the bus had Ambedkar's face at its front showing his leadership. अब ये जिस बस से आ रहे थे, जिस बस में ट्रैवल कर रहे थे, तो उस ब-, बस पे ही पूरा एक बड़ा सा बैनर लगा हुआ था और उस पर क्या था, अंबेडकर की फ़ोटो लगी हुई थी और वो फ़ोटो इनके लीडरशिप को शो कर रहा था। Now they went to the fort. There was a large pond in front of it and some of the tired and hungry untouchables started to wash hand in. अब ये Fort में पहुंच चुके हैं और यहाँ पे एक बड़ा सा पॉन्ड है, ठीक है, इनके सामने ही है क्योंकि ये लोग बहुत प्यासे भी थे, ट्रैवल भी किया है, तो उनमें से कुछ जो थके हुए थे, जो भूखे अनटचेबल्स थे, वो थोड़ा सा फ्रेश फील करने के लिए वहाँ पे उस पॉन्ड में जाके हाथ धोने लग जाते हैं।
It.
Immediately there was a big uproar. The Muslims came and said untouchables were not allowed to touch the water in the pond. Ambedkar and others said that they were travelers and did not know the local rules of the place. अब जैसे ही इन अनटचेबल्स ने हाथ धोना शुरू किया, वहाँ पे एकदम से बहुत ही शोर शराबा होने लगा। वहाँ के जो भी मुस्लिम वहाँ पे प्रेजेंट थे वो सब आए और उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि वहाँ पे कोई भी अनटचेबल्स अलाउड नहीं है और उस पानी को छूना भी नहीं है। तो फिर अंबेडकर और उनके जो भी बाकी साथी थे उन लोगों ने बोला कि हम तो सिर्फ ट्रैवलर्स हैं और हमें यहाँ के जो लोकल रूल है इस प्लेस के वो नहीं पता। They did not know that Muslims too practised untouchability. उन्हें ये बात पता नहीं थी कि मुस्लिम लोग भी इन सारी चीज़ों को मानते हैं कि untouchability या फिर ऊंची जाति नीची जाति।
T.
So then the Muslims called the untouchables of Daulatabad and shouted at them as to why they had let their guests wash in the.
As
वहाँ के जो मुस्लिम लोग थे उन्होंने बाकी सारे अनटचेबल्स को बुलाया, यानी वहाँ के रहने वाले जो भी लोग थे दौलताबाद में उन सब अनटचेबल्स को बुलाया और उनके ऊपर चिल्लाने लगे कि ये जो तुम्हारे मेहमान हैं जो बाहर से आए हैं इनको तुमने क्यों वॉश करने दिया हैंड्स पॉन्ड के अंदर, क्योंकि वहाँ रहने वाले अनटचेबल्स और बाहर से जो आए हैं अनटचेबल्स, बाहर से कौन आए, अंबेडकर और उनके साथी, उन्होंने हाथ धो लिया पॉन्ड में, इसलिए जो मुस्लिम्स हैं वो वहाँ के रहने वाले अनटचेबल्स पे चिल्ला रहे हैं कि तुमने अपने गेस्ट को पहले क्यों नहीं समझाया, पहले क्यों नहीं बताया कि इनको पॉन्ड में हैंड को वॉश नहीं करना है, इन्होंने पूरा पानी पॉल्यूट कर दिया।
pond. क्योंकि
But these untouchables of Daulatabad were actually a little way behind and they did not know that their fellow mates had washed in the pond. तो जो दौलताबाद में रहने वाले अनटचेबल्स हैं उनको भी नहीं पता कि उन्होंने अपने हैंड को पॉन्ड के अंदर वॉश किया है, ठीक है, जो भी अनटचेबल्स आए हैं बाहर से।
से।
Thus there was a big face off and many abuses hurled. अब यहाँ पे उनको सामना करना पड़ा मुस्लिम लोगों का, ठीक है, और बहुत ही ज़्यादा झगड़ा हुआ, अप्रोर हुआ, बहुत शोर शराबा हुआ।
अम्बेडकर
Try to stand up for the dignity of the Dalits and asked whether the Muslims of Daulatabad would still have a problem if they converted to Islam and then touched the water. अब यहाँ पे जो अंबेडकर हैं इन्होंने पूरी कोशिश की कि वो कदम उठाएँ अपनी डिग्निटी के लिए, सारे दलित लोगों के लिए, सारे दलित लोगों की तरफ से अपनी आवाज़ उठाएँ। और फिर उन्होंने मुस्लिम लोगों से पूछा कि क्या अगर वो अपना धर्म इस्लाम में कन्वर्ट कर लेंगे और उसके बाद पानी छुएंगे तब भी उन्हें कोई दिक्कत है। He asked them if this is what their religion teaches them.
और
फिर उन्होंने पूछा उनसे कि यही तुम्हारा धर्म तुम्हें सिखाता है। Islam teaches equality but still the Muslims practice casteism. और फिर बोलते हैं कि इस्लाम जो है वो हमें इक्वालिटी सिखाता है, बताता है कि हम सब इक्वल हैं, लेकिन अभी भी मुस्लिम लोग जो हैं वो जाति में ही लगे हुए हैं कि ऊंची जाति नीची जाति।
हमें
Finally they were allowed to enter the fort only on the condition that they would not touch water anywhere within the fort.
तो इन
सब के बाद उनको अलाउ कर दिया गया कि वो फोर्ट में जाएं और लेकिन सिर्फ एक कंडीशन पे उनको अलाउ किया गया कि वो जाएंगे लेकिन किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाएंगे वहाँ पे। A group of people were going to accompany them to see that they did not touch any water. अब यहाँ पे ये तो चले गए घूमने, ठीक है, जो अंबेडकर थे और उनके साथी थे वो सब फोर्ट में चले गए, लेकिन उनके पीछे पीछे बहुत सारे लोग गए ये देखने के लिए कि कहीं वो किसी चीज़ को छू ना दे। Thus Ambedkar came to know that Hindus, Parsis, Christians and even Muslims practice untouchability. अब यहाँ पे इनको ये बात पता चल गई कि हिंदू तो हैं ही, पारसीज भी हैं, क्रिश्चियंस भी हैं, यहाँ तक कि मुस्लिम भी हैं जो कि untouchability को मानते हैं। ये लोग भी भेदभाव करते हैं, यानी ये भी बिलीव करते हैं कि अछूत है या फिर ऊंची जाति है या फिर नीची जाति है। अभी तक तो इनको पारसी का पता लगा था जब वो शेल्टर के लिए गए थे, ठीक है, तो वहाँ पे उनको पता लगा था कि हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं और अब तो पारसी भी हैं। लेकिन इस इंसिडेंट के बाद इनको पता चला कि मुस्लिम लोग भी हैं जो कि प्रैक्टिस करते हैं, जो कि मानते हैं untouchability. In their drawings the Vyams have showed the fort as a lion, a predatory animal, because here too the untouchables face caste.
को।
तो अपनी ड्राइंग में जो व्याम्स हैं उन्होंने फोर्ट को कैसे दिखाया है, एक लायन की तरह।
तो
लायन जो है एक प्रेडेटरी एनिमल है, यानी वो शिकार करता है।
क्योंकि
Because here too untouchables face casteism, क्योंकि यहाँ पे भी फोर्ट के अंदर भी जो अनटचेबल्स हैं उन्होंने इस कास्टिज्म को सहा, इसको फेस किया। वहाँ पे भी जाति की बात हो ही गई, वहाँ पे भी उनको बोला गया कि वो अनटचेबल्स हैं और किसी भी चीज़ को टच ना करें। तो यहाँ पे हमारा ये जो पार्ट थ्री था हमारा ट्रैवल, ये ख़त्म हो गया। तो ऑलमोस्ट हमने सब कवर कर लिया इस वीडियो में। हमारा पार्ट वन जो कि था वाटर, पार्ट टू जो था हमारा शेल्टर, पार्ट थ्री ट्रैवल, और इसके अलावा हमने जो भी Bhimayana में आर्ट यूज़ किए गए हैं जो कि सिंबॉलिक हैं किसी किसी चीज़ के, उनको भी डिस्कस कर लिया। तो ये आर्ट है और ये पेपर में आ सकते हैं, ये क्वेश्चन बन के आते हैं पेपर में, तो इसको अच्छे से समझ लेना है, कर लेना है, याद कर लेना है।
And
If you want me to make another video on this topic कि क्या-क्या आर्ट जो है वो Bhimayana में यूज़ किए गए हैं, तो हम उस पर भी एक वीडियो बनाएंगे।
Please let me know in the comment box if you want me to make another video on this topic.
और इस
इसके अलावा हमारा एक और है वेटिंग फॉर अ वीज़ा, जिसको कि हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे और उसके अंदर सिर्फ दो कहानी है। जैसा कि हमें पता है कि वो अंबेडकर की कहानी नहीं है बल्कि किसी और की कहानी है, लेकिन उसका जो टॉपिक है, जो मेन थीम है, वो भी यही है, untouchability और कास्ट, जिसको कि हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे।
जिज्म।
तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो, अच्छे से समझ में आया हो, so give me a feedback and let me know in the comment box if you like this video and share it with your friends as well so that they can get help from it. And don't forget to subscribe my channel. Until we meet in the next video, keep learning.